Hi everyone, you are most welcome on this video. I am A K S Rajveer, Literature Lovers. तो दोस्तों ये जो सीरीज है वन डे वन कॉन्सेप्ट वाली, तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ANTIHERO के बारे में। ANTIHERO होता क्या है और लिटरेचर में कौन कौन से एंटी हीरोज किस वर्क में मिलते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बिगिनिंग से एंड तक आप देखिए। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट आपके लिए बात, अगर आप चाहते हैं कि आपकी यूजीसी नेट की प्रिपरेशन एक बेहतर तरीके से चले, चाहे वो पेड आप लेना चाहें या फ्री, तो दोस्तों आप अनअकैडमी पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Unacademy application Google Play Store से डाउनलोड करके AKSRajveer कोड को यूज कीजिए और अनलॉक कीजिए फ्री क्लासेस अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर। डेली फाइव पी एम मेरी फ्री स्पेशल क्लास चलती है अनअकैडमी पर। दोस्तों अब मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं this particular topic को, यानी इस टॉपिक को, ANTIHERO को। ANTIHERO दोस्तों होता क्या है, सबसे पहले इसके बारे में मैं आपसे डिस्कशन करूंगा। तो दोस्तों ये रहा ANTIHERO के बारे में सबसे पहला students point. Anti hero, so this comes from Greek word, right? Anti and hero दोनों को स्टूडेंट्स देखिए, जब आप हीरो की बात करते हैं, हीरो, सो हमारे माइंड में एक आर्किटाइप बन जाता है। आर्किटाइप का मतलब होता है बिगिनिंग इम्प्रिंट। बिगिनिंग इम्प्रिंट मतलब हम ये सोच लेते हैं कि हीरो होता कैसा है। तो जब भी हम हीरो के बारे में सोचेंगे तो उसकी अच्छी क्वालिटीज आएंगी और ऐसा लगेगा कि जैसे वो मतलब ह्यूमैनिटी को प्रोटेक्ट करने वाला है, या फिर आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कोई मुसीबत में है उसको सेव करने वाला है। सो ANTIHERO क्या होगा, because hero यानी कुछ इस टाइप के हमारे माइंड में बातें आती हैं। So what does anti-hero mean? So anti, so anti refers to against, यानी कि opposite, and hero, so you know hero protector और defender. So जो हीरो के अपोजिट हो थोड़ा सा, तो हीरो के अपोजिट तो विलेन होता है। नो स्टूडेंट्स, अभी मैं आपको ये सारी चीजें बता दूंगा कि विलेन नहीं है, but having qualities, heroic qualities, but against, sometime against heroic qualities. Okay, क्योंकि देखिए विलेन और ANTIHERO में डिफरेंस जरूर है। दोस्तों जब आप किसी प्ले या नॉवल को आप पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि उसमें कोई एक प्रोटैगनिस्ट होगा, यानी कि जो मेन कैरेक्टर होगा, लीड कैरेक्टर, और लीड कैरेक्टर को ही हम हीरो बोलते हैं। जैसे मान लीजिए किसी मूवी को आपने देखा and the lead character of the movie is known as hero. So दोस्तों कौन हो सकता है आपका ANTIHERO? सो देखिए एक ऐसा प्रोटैगनिस्ट इन अ ड्रामा और इन अ नॉवेल और इन एनी स्टोरी, कोई ऐसा प्रोटैगनिस्ट हो जो जिसमें हीरोइक क्वालिटीज की कमी हो। अब आप सोच रहे होंगे कि ये हीरोइक क्वालिटीज कौन कौन सी है। So heroic qualities like bravery, courage, morality. So देखिए ब्रेवरी, एक हीरो क्या होता है, ब्रेव होता है, वो सेव करेगा। एंड करेज, उसमें बहुत सारा करेज होना चाहिए एडवेंचर लेने के लिए। And moral, morally good. So दोस्तों अगर ये क्वालिटीज की कमी है और वो एक प्रोटैगनिस्ट है किसी वर्क का, सो वो क्या होगा, वो होगा anTIHERO. दोस्तों अभी मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताना चाहूंगा, वो आप देख सकते हैं। You can see the work of Daniel Defoe, और इसका नाम है दोस्तों मोल फ्लैंटर। ये ऊपर आप देख रहे हैं सबसे पहला मोल फ्लैंटर, डेनियल डेफो, जो सेवनटीन ट्वेंटी टू के टाइम पीरियड में ये वर्क आया था। This is a novel and on this particular novel you can see character, एक हीरोइन है, वैसे हीरो नहीं है इसमें, named Moll. Moll is the name, okay. और वो जो हीरोइन है दोस्तों वो एंटी हीरोइन है, राइट, not heroine. क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो हीरोइन है, सो एक तो पहली बात ये थीफ है और दूसरी बात प्रोस्टिट्यूट है। सो, दोस्तों यहां इसमें कहां हीरोइक क्वालिटीज मिली? यस, आपका सिंपल सा आंसर है कि नो, नहीं है heroic quality. So that's why this is anti heroine. वही anti hero, so anti heroine वो फीमेल कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। दोस्तों दूसरे वर्क पर आते हैं, the great Gatsby. The great Gatsby जिसको लिखा है एफ स्कॉट फिट्जजेराल्ड ने, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव का दोस्तों ये वर्क है। और इस वर्क में आपको एक मिलता है कैरेक्टर जिसका नाम है जय गैट्सबी, ओके। और Jay Gatsby is the example of anti hero students. क्यों? क्योंकि वो अपने आप को हीरो की तरह देख, देखना तो चाहता है, लेकिन उसमें स्टूडेंट्स कमी है हीरोइक क्वालिटीज की। अब एक और मैं आपको हीरो का एग्जांपल दे देता हूं, anTIHERO का। एंटनी बर्गेस का नाम आपने सुना होगा, और इन्होंने लिखा है डिस्टोपियन नॉवेल। डिस्टोपियन नॉवेल एक ऐसा नॉवेल जो यूटोपियन नॉवेल के अपोजिट हो। तो यूटोपियन नॉवेल क्या होता है? जहां पर सब कुछ गुड हो, सब कुछ बढ़िया हो, सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज हो, that is utopian. So dystopian novel है जिसका नाम है क्लॉक वर्क ऑरेंज, और इसमें एक कैरेक्टर है जिसका नाम है Alex. Alex is the name of that character, okay. और ये जो एलेक्स है, this is example of anti hero. क्यों? Because Alex is sociopath who finds pleasure in harming and terrorizing other peoples. जब वो दूसरों को हार्म पहुंचाता है या फिर दूसरों को टेरराइज करता है, तो उसको मजा आता है, राइट? और even he commits these crimes, वो कई बार ऐसे क्राइम्स करता है। सो, वो एग्जाम्पल हो गया ना ANTIHERO का, because उसमें ब्रेवरी, करेज और you know morally good ऐसी क्वालिटी नहीं है। दोस्तों एक और भी अच्छा एग्जाम्पल देखिए लकी जिम का। लकी जिम दोस्तों एक नॉवल है जिसको लिखा है किंग्सले एमिस ने, और ये नॉवल आया था नाइनटीन फिफ्टी फोर, उन्नीस सौ चौवन में। इस नॉवल में अगर आप एक कैरेक्टर को देखें जिम डिक्सन, ये आपके यूजीसी नेट में पूछा गया था। जिम डिक्सन एक कैरेक्टर है, राइट? लेकिन अगर आप देखें इसमें सो आपको क्या मिलता है, a junior faculty member at a provincial university who despises the pretensions of the academic life. So yes, Jim Dixon is also example of anti-hero. Catch twenty two में दोस्तों अगर आप देखें जोसेफ हेलर का जो वर्क है, यहां पर भी दोस्तों आपको एक ANTIHERO मिलता है जिसका नाम है Captain John Yossarian. This is the name जो ANTIHERO का एक एग्जाम्पल है। और इसके बाद दोस्तों लास्ट वाला जो एग्जाम्पल है ये सुपर डुपर एग्जाम्पल है, the best one example you can say. The last one example, so this is of Humbert Humbert. और मुझे पता है दोस्तों आपने व्लादिमीर नबोकोव के लोलिता के बारे में जरूर सुना होगा। व्लादिमीर नबोकोव का वर्क लोलिता। लोलिता दोस्तों एक ऐसा नॉवल है जिसमें आप देखते हैं कि एक एज्ड प्रोफेसर है Humbert Humbert and his relationship with Lolita, right, जो उसकी डॉटर है, बट मतलब not real one daughter, उसने लोलिता की मदर के साथ शादी किया था, right. So Humbert Humbert and Lolita's relationship, sexual relationship, so that are going to define that he is anti-hero of the novel. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ANTIHERO का कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा I think students, और अगर आपको पसंद आया तो please do share the video with your friends and do not forget to join me daily live on Unacademy platform. One hour का सेशन होता है आपके लिए अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर, और वंडरफुल सेशन होता है जहां पर आप आकर के एंजॉय कर सकते हैं मेरी classes. So thank you so much. And for paid classes regarding U G C NET English, you can message me on the given number. Thank you so much. Bye. Take care and good night.